दोस्तों, फ्रूट जूस सेहत के लिए हर मायने में फ़ायदेमंद माना जाता है क्योंकि यह शरीर को एनर्जी देता है, कई बीमारियों से बचाता है, इसमें कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, विटामिन पाए जाते हैं। लेकिन ऐसा ही एक फ्रूट है जो कि हम बहुत कम इस्तेमाल करते हैं और उसका जूस अगर मिल जाए तो हमें छोड़ना नहीं चाहिए। दोस्तों, ऐसा ही एक फल है noni juice. दोस्तों, noni का पूरा नाम है noni मोरिंडा स्ट्रिफोलिया। दोस्तों, इस फ्रूट का जूस आजकल भारत में मिल रहा है, लेकिन कंसनट्रेटेड जूस आपको मिलेगा, यानी कि पैक जूस आपको मिलेगा, जो कि थोड़ी क्वांटिटी में अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसे आपको कई बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है। तभी तो कहा जाता है कि 100 से ज़्यादा बीमारियों से छुटकारा देने वाला जूस। यहाँ तक कि इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज़ भी इसे इस्तेमाल करती हैं और इंटरनेशनल क्या इंडियन सेलिब्रिटीज़ भी इसे कई कई समय से इस्तेमाल कर रही हैं, जैसे कि शिल्पा शेट्टी भी noni juice का इस्तेमाल करती हैं। इसमें पर्याप्त मात्रा में antioxidant, vitamin C, vitamin B three, vitamin A और आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए इसका रंग भी थोड़ा डार्क होता है। तो चलिए जानते हैं noni juice ke fayde. दोस्तों, सबसे अच्छा इसका फ़ायदा है कि इम्यूनिटी बढ़ाने में ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। आजकल इम्यूनिटी की चीज़ें खाने का चलन चला हुआ है कि इम्यूनिटी आपकी अच्छी होनी चाहिए, तो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण भी पाए जाते हैं। इसलिए अगर आपकी इम्यूनिटी कम है, बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं, सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है, तो आपको noni juice का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप तनाव में रहते हैं, बहुत स्ट्रेस में रहते हैं, तब भी आपके लिए noni juice फ़ायदेमंद रहता है। रोज़ थोड़ा सा noni juice पीने से आपका हार्मोन जो है वो बैलेंस रहता है, कोर्टिसोल लेवल भी कम होता है, जिससे आपको स्ट्रेस नहीं होता और आप सही रहते हैं, तनाव मुक्त रहते हैं। दोस्तों, इस जूस को इतना फ़ायदेमंद माना जाता है कि कुछ रिसर्च में पाया गया है कि noni juice कई कैंसर के सेल को भी मार देता है। Noni juice आपकी इम्यूनिटी तो बढ़ाता ही, इसके साथ साथ आपको कैंसर सेल से भी बचाता है। इसके जो एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं वो कैंसर सेल बनने नहीं देते। जैसे कि आप धूम्रपान वगैरह करते हैं तो उससे भी जो कैंसर सेल बनते हैं उससे आप निजात पा सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको जोड़ों की दर्द है, गाउट की प्रॉब्लम है जो कि यूरिक एसिड बढ़ने की वजह से होती है, ज़्यादातर आजकल यूरिक एसिड इंडिया में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। यूरिक एसिड की वजह से गाउट की समस्या आ जाती है, जोड़ों में दर्द होने लगता है, तो जोड़ों के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, एक इसका फ़ायदा है कि ये एंटी एजिंग मानी जाती है। एंटी एजिंग यानी कि आपकी स्किन के लिए फ़ायदेमंद है। अगर आप अपनी स्किन को जवान रखना चाहते हैं, ग्लोइंग रखना चाहते हैं, तो इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। noni juice में विटामिन सी पाया जाता है, सेलेनियम पाया जाता है और भी कई ऐसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं आपकी स्किन को ग्लोइंग रखते हैं, मुहासे वगैरह नहीं होते और भी कई फ़ायदे मिलते हैं।
स्किन को हेल्दी भी रखते हैं। इसके अलावा ये आपके बालों के लिए भी फ़ायदेमंद है। अगर आपके बाल बहुत जल्दी झड़ जाते हैं, बालों में डैंड्रफ है या फिर बाल रूखे सूखे हैं, तो बालों के लिए भी यह काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसमें विटामिन ए पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, विटामिन सी भी पाया जाता है, जो कि बालों के लिए फ़ायदेमंद रहता है। तो दोस्तों, इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं noni juice के। अगर आप noni juice इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जो अच्छा noni juice आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये इस्तेमाल कैसे करना है। दोस्तों, आप रोज़ खाली पेट 15 एम एल noni juice लीजिए। आप किसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पानी में मिला कर ले सकते हैं, जूस में मिला कर ले सकते हैं, आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। आप दो महीने तक लगातार लीजिए या फिर एक महीने में भी आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अगर अब भी आप कुछ पूछना चाहते हो कमेंट में लिख सकते हैं। तो मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.